Welcome to Data for Trader. इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूंगा कैसे हम एनएसई की जो हॉलीडे लिस्ट होती है कैसे हम उसे फेच कर सकते हैं। You can get holiday list from NSE website. मैंने यहाँ पे ऑलरेडी ओपन कर रखा है। You can see trading holidays list और यहाँ पे I think total fifteen holidays है। ओके, यहाँ पे क्लियरिंग हॉलीडेज भी है, बट जहाँ तक मुझे पता है 99% लोगों को जो कंसर्न है वो ट्रेडिंग हॉलीडेज है, क्योंकि हम जब भी एल्गो बिल्ड करते हैं तो हम उसे शेड्यूल करते हैं। जब हम शेड्यूल करते हैं तो हमें ये चेक करना होता है कि आज एल्गो को रन करना है कि नहीं। ओके, तो सैटरडे संडे को तो हम इजीली फिल्टर डाउन कर सकते हैं, बट आपको ये फिल्टर करना होता है कि आज मार्केट ओपन या क्लोज है, तो उसके लिए आपको ये लिस्ट चाहिए होती है। तो मैंने अक्सर देखा लोग या तो एनएसई से स्क्रैप करते हैं या फिर किसी वेबसाइट से स्क्रैप करते हैं, पर इस वीडियो में आपको बहुत ही सिंपल और बहुत ही इफिशिएंट वे एक्सप्लेन करने वाला हूँ कैसे आप इजीली फेच कर सकते हो ट्रेडिंग हॉलीडेज। इस प्रोसेस में हम यूज करेंगे अपस्टॉक की एपीआई, और ये नया फीचर अपस्टॉक ने अभी रिसेंटली ऐड किया है। You can see here change log, तो यहाँ पे आप देख सकते हो चेंज लॉग में इन्होंने रिसेंटली ये मार्केट इन्फॉर्मेशन एपीआई ऐड की है। और अच्छी बात यहाँ पे ये है कि इसको यूज करने के लिए आपको अपस्टॉक में अकाउंट की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो anybody can use. Okay, it's a very simple API. तो आते हैं हम एपीआई पे, तो you can access this API from here market information and here you can select market holidays. Okay, और यहाँ पे आपको सैम्पल कोड मिल जाएगा। You can see here sample code already provided here, but मैंने इसको अपने जुपिटर लैब पे कॉपी कर रखा है। You can see same code. Okay, तो मैं इसको रन करता हूँ। यहाँ पे कुछ नहीं है, सिंपल हमें रन करना है। Just run this one and you can see here यहाँ अपने पास आ गई हॉलीडेज की लिस्ट। तो कितना ईजी तरीका है। ओके, आपको स्क्रैपिंग नहीं करनी है। मुझे पता है कि हॉलीडे लिस्ट फिक्स होती है तो आप इजीली 10 मिनट में भी एक एक्सेल शीट मेंटेन कर सकते हो, बट यहाँ पे बहुत ईजी तरीका है एपीआई के थ्रू इसे एक्सेस करने के लिए। ओके, अब मैं इसको फॉर्मेट कर देता हूँ। ओके, सो इसको मैं क्या कर रहा हूँ, पांडा में कन्वर्ट कर रहा हूँ, सॉरी डेटा फ्रेम में कन्वर्ट कर रहा हूँ। So what I am going to do, just run this line. Okay, and what you will get, यहाँ मैंने इसको बेसिकली टाइम डाटा फ्रेम में कन्वर्ट कर दिया है। अब इस डेटा में हर एक कॉलम की मीनिंग क्या है ये तो मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आपको ऑलरेडी पता होगा इसका मतलब क्या है। मेरा पॉइंट बस आपको यही बताना था कैसे आप बहुत ही सिंपल तरीके से ट्रेडिंग हॉलीडेज को फिल्टर कर सकते हो। ओके, पर यहाँ पे तो हमारे पास कंप्लीट लिस्ट आ चुकी है, बट इसका एक और अच्छा तरीका क्या है कि आप यहाँ पे डेट पास कर सकते हो। ओके, तो आपको ये भी, ये भी नहीं करना, आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल आप क्या करो, बस यहाँ पे डेट पास कर दो। ओके, तो लेट से आप ट्रेड कर रहे हो, लेट अज्यूम कि आप ट्रेड करते हो दिस वन, लेट अज्यूम कर लेते हैं कि आप ट्रेड करते हो 26 जनवरी को। ओके, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे डेट पास कर दोगे। Okay, and run this one. अब यहाँ पे आप रिस्पॉन्स में चेक कर सकते हो कि आपका जो भी सेगमेंट है जो आपको ट्रेड करना है वो क्लोज एक्सचेंज में है कि नहीं। You can see N F O, C D S, P S C, B C D, M C X. Okay, similarly आप यहाँ पे पास कर सकते हो। लेट से कि आ, मैं अभी वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ सिक्सटीन फेब को। So what you can do, just create here, sorry eighteen Feb, तो आप यहाँ पे एटीन पास कर लो। Okay, run this one. You can see empty response. तो जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, अगर मार्केट बंद है, लेट से सैटरडे संडे को आप हिट करोगे इसको, तो ऑब्वियसली यहाँ पे आपको एम्प्टी मिलेगा, और अगर मार्केट ओपन है तब भी आपको यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा। बेसिकली इस एपीआई का मतलब ही है कि हॉलीडे है कि नहीं। ओके, आपको ये बताना है कि हॉलीडे है कि नहीं। तो अगर आप कॉल करते हो आपको एम्प्टी रिस्पॉन्स मिलता है और उस दिन सैटरडे संडे नहीं है, in that case market open है। ओके, तो अगर यहाँ पे हॉलीडे होगा तो लेट्स यहाँ पे मैं चेक करता हूँ three eight, okay three zero eight, तो थ्री जीरो एट को आप देख सकते हो यहाँ पे कोई हॉलीडे है, महाशिवरात्रि है। Okay, now again call this one.
और यहाँ पे आपको मिल जाएगी रिस्पॉन्स में क्लोज एक्सचेंज की लिस्ट। तो इस तरह से आप पर्टिकुलर किसी भी डेट को हिट करके चेक कर सकते हो कि मार्केट ओपन है कि नहीं। इस एपीआई को कैसे यूज करना है ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। आप जैसे भी चाहो आप इसको यूज़ कर सकते हो, या तो आप पर्टिकुलर किसी डेट पे चेक कर लो या फिर आप पूरी लिस्ट को फेच कर लो and you can check your date from this particular list. Okay, यहाँ पे एक और एपीआई कॉल है जिसके थ्रू आप मार्केट की टाइमिंग को चेक कर सकते हो। तो you can see here market timing API, fine. तो हमने अभी देखा था market holiday, this is market timing. तो ये भी बहुत ही ईजी है, you can just copy this code. इसके थ्रू आप ये चेक कर पाओगे कि किसी पर्टिकुलर डेट में मार्केट की टाइमिंग क्या है, मीन्स मार्केट कब ओपन होगा। So just remove this date, sorry यहाँ पे आपको डेट पास करना है। तो आज संडे है, सो मार्केट तो क्लोज होगी, बट लेट्स सी रिस्पॉन्स में क्या आता है। रन दिस वन, और यहाँ पे आया एम्प्टी। ओके, बट मैं ट्राई करता हूँ लेट्स से नाइनटीन। ओके, नाइनटीन को मंडे है। ओके, सो मंडे को कुछ रिस्पॉन्स आना चाहिए। Run this one and you can see response आ गया। You can also use this API to check your market timing. Okay, यहाँ पे आपको स्टार्ट टाइम मिल जाएगा, इन टाइम मिल जाएगा, और आप चेक कर सकते हो कि आपका जो एल्गो स्टार्ट हुआ है तो क्या उस टाइम मार्केट ओपन है कि नहीं। अगर ओपन है तो you can trade, otherwise you can shut your algo. Simple. यहाँ पे मैं देख लेता हूँ कोई हॉलीडे, तो लेट्स से अगेन थ्री और यहाँ करते हैं zero eight. Okay, run this one. अब यहाँ पे आपको रिस्पॉन्स मिल रहा है केवल एम सी एक्स। तो आई थिंक जो एम सी एक्स का मोस्टली केसेस में इवनिंग का जो सेशन होता है वो ऑन होता है, तो अपने को ये मिल रहा है कि एम सी एक्स मार्केट ओपन है फॉर इवनिंग सेशन। ओके, तो आप इन दोनों एपीआई को यूज कर सकते हो अपने तरीके से मार्केट की टाइमिंग को चेक करने के लिए और you can say holidays check करने के लिए। ओके, तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे यह है कि आपको इसके आप स्टॉक के अकाउंट की रिक्वायरमेंट नहीं है। Anybody can run this piece of code and get information. Okay, तो आई थिंक आप आगे से आपको अगर डेटा चाहिए हॉलीडे का तो you don't rely on the scraping और मे बी आपको एन एस सी से डेटा फेच करना पड़े, आप सिंपल इस एपीआई को कॉल करिए और आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। ओके, तो thanks for watching this video, see you soon my next one, over and out.